Hello students, good morning, welcome to e-learning class, today I will teach you exercise 8.2, topic is divide the following, हमें divide करना है, first question क्या है, 9607 divided by 8, okay, means 9607 को 8 से divide करना है, तो सबसे पहले हमें 8 की table write करनी है, 8 1 जा 8, 8 2 जा 16, 8 3 जा 24, 8 4 जा 32, 8 5 जा 40, 8 6 जा 48, 8 7 जा 56, 8 8 जा 64, 8 9 जा 72, 8 10 जा 80, ठीक है, अब हम first number देखते हैं, पहले, देखिए क्या है, 9, ये 8 से बड़ा है, ठीक है, means divide हो जाएगा, अगर यहाँ छोटा होता तो divide नहीं हो सकता था, ये बड़ा है, means divide हो जाएगा, हमें इससे छोटा number देखना है है, आपे आप, अब देखो 8 में इससे छोटा number क्या आएगा, 8, digit के नीचे digit लिखेंगे, अब इसको 9 में से हम 8 को minus कर देंगे, 9 में से 8 को minus करेंगे, तो क्या आएगा, 1, ठीक है, अब फिर देखेंगे, क्या 8, 1 से divide हो जाएगा, नहीं होगा, क्योंकि ये छोटा है न, तो उपर से हम क्या करें, 1 digit राइट कर लेते हैं, वो क्या है, 6, 6 हमने write कर लिया, उपर से, ये राइट, क्या बन गया हमारे पास, 16, अब देखेंगे, क्या 8 की table में 16 आता है, या फिर ये देखेंगे, उससे छोटा, बट 16 आता है, कितने पर, 2 पर, 8, 2, जा, 16, फिर दुबारा हम minus करेंगे, 6 में से 6 गए, 0, 1 में से 1 गए, 0, ठीक है, अब उपर से हम, digit write कर लेते हैं, क्या, 0, अब देखेंगे, क्या, 8, 0 से divide हो जाएगा, नहीं हो सकता, ठीक है, तो हम क्या लिखके, ना जाने की, 0, अब next digit क्या है, हमारे पास, 7, तो 7 write कर लेते हैं, नीचे, उससे divide करेंगे, अब देखेंगे, क्या, 8, 7 से divide हो जाएगा, नहीं होगा, क्योंकि छोटी digit है, तो divide तो नहीं हो रहा, तो हम क्या लिखके, इस इस digit का भी ना जाने की, 0, ठीक है, अब हमारे पास उपर कोई digit नहीं है, यह हमारे पास क्या बच गया, रिमाइंडर, और यह हमारे पास क्या आ गया, कोशन, ओके स्टुडेंट्स, सबसे पहले हम सेवन की टेबल लिखेंगे, 7-1 जा 7, 7-2 जा 14, 7-3 जा 21, 7-4 जा 28, 7-5 जा 35, 7-6 जा 42, 7-7 जा 49, 7-8 जा 56, 7-9 जा 63, 7-10 जा 70, इवके स्टुडेंट्स, आप देखेंगे हम फर्स्ट नम्बा को, 3 लेकिन ये तो 7 से छोटा है means divide नहीं हो सकता तो हम अगला नमबर देखते हैं क्या हो गया है 35 तो 7 की table में देखो 35 आता है येस आता है कितने नमबर पर 5 पर तो 7 5 जा 35 अब हम इसको इसमें से क्या करेंगे minus 5 में से 5 गया 0 3 में से 3 गया 0 ओके उपर से अब हमें क्या देखने है देख पहले हम ये देखते कि 7 जो reminder हमारा बचा है हमारा जीरो बचा है means divide तो नहीं हो सकता ठीके अब हम उपर से क्या write करें 3 write करेंगे अब देखेंगे 7 3 से divide हो रहा है नहीं हो रहा क्योंकि ये छोटा नमबर है है ना तो हम क्या लिखे ना जाने की 0 जाए नहीं रहा यहां 0 लिख दिया ठीके अब उपर से फिर क्या write करेंगे हम 8 38 बन गया अब देखेंगे 7 की table में 38 से छोटा नमबर ठीके देखेंगे 7 बन जा 7, 7, 2, 14, 7, 3, 21, 7, 4, 28, 7, 5, 35, 7, 6, 42 क्या आ गया 35 छोटा नमबर है 38 से इतने पर है 5 पर लिख देंगे 75 जा 35 ओके अब इसको इसमें से हम क्या करेंगे 8 में से 5 गया 3 और 3 में से 3 गया 0 लिखेंगे 7 3 से डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा और उपर भी हमारे पास कोई टिजट नहीं है तो हमारे यह क्या आ गया रिमाइंडर आ गया और यह हमारे क्या है कॉसेंड ओके स्टुदेंट्स आइ होप यू अंडर्स्टैंड थैंक यू